तेरा नाम गुरु जो धियाए रे, तेरा नाम गुरु जो धियाए रे। जन्म जन्म के मोह माया से निश्चय छूट ही जाए, तेरा नाम गुरु जो धियाए रे, तेरा नाम गुरु जो धियाए रे।
किया, मैंने दान किया, मैंने पुण्य किया, पर जो तुम बदकर्म करते हैं वो मेरे सामने करो, छिपा के बात नहीं करो किसी से। भगवान को नहीं बताना, भगवान को नहीं बताना, भगवान देखे ना तो उस उधर चलो। ये सब चोर बैठे हैं, बोलते हैं भगवान से बात छिपाओ। हम बोलते हैं ना गुरु के आगे मेरी भूल निकले, बाकी दूसरे के आगे भूल हुई तो क्या हुआ। तुम देखो कितनी तुम्हारी वीकनेस है जो गुरु से छिपा के और बात करते हैं आपस में। जो बात करो वो मेरे से थ्रू करो, मैं तुमको बोलूं इससे दो वचन बोलो बोलो तो तुम्हारा मन क्लीन रहेगा, पर दो वचन छिपा के बोला तो तुम्हारी क्या बुरी हालत होगी। बोलो, दो वचन भी छिपा के नहीं बोलने का है, एक शब्द भी नहीं बोलने का है। गुरु बोले तो इससे बात करो तो पांच तुम मेरा एजेंट बनेगा ना, दुनिया का एजेंट बनता है। ये देखो इतने अभी दलाल जो है बॉम्बे में खास, वो तीन दफा दलाली लेता है। दो आदमी से दलाली लिया, बीच की भी दलाली लिया, तो मैंने तेरा सौदा किया, उनसे चाराना अलग, उनसे चाराना अलग, चाराना दूसरा। वो धनी जो है ना मालिक रोतो रहा रोता रहे, उनको नुकसान पड़ता रहे, ये दलाल कलाल कंजरी सब खाती है। ऐसे नहीं बनो जो मे, मेरी दलाली करो पर अपनी दलाली नहीं करना। मैंने इसको ये सुनाया ये सुनाया, तू कौन है सुनाने वाला सुनने वाला? सब गुरु की वाणी है, तुम्हारा कुछ भी नहीं है। तू खाली रहना, अकड़ता रहना, दुष्टा रहना, सियर रहना, तुमको एक शब्द भी किससे छिपा के बोला वो भी नर्क में, तू भी नर्क में। तुम बोलते हैं भगवान को आंख नहीं है देखने की, मेरे तुम ऐसा अंदर वाले को बोलो, मैं बोलूं ना बोलूं, तुम बोलो भगवान को हजार आंख है, लख आंखें है, और मैं तुम्हारा एक एक का फोटो अंदर लेके बैठी हूँ, ऐसे नहीं समझना तो बहुत आएगा तो मेरे अंदर फोटो नहीं है, है तो ये क्या ये बात करता होगा। तुम्हारे चेहरे से ही चोर बदमाश मालूम पड़ता है, तुम क्या चोरी करता होगा। आज मेरी चोरी कोई कर सकता है तो निराकार की कितनी चोरी किया होगा। आज देखो तुम्हारे से हम हिसाब लेने आया है, तो मेरी चोरी तुमने किया है तो निराकार की कितनी किया होगा। वो निराकार छिपा हुआ है, तुम बोलते हो भगवान भगवान भगवान, you say not see, तुम बढ़ते हैं भगवान भगवान, पर कभी देखा नहीं, हाजरा हजूर नहीं देखा। तो भगवान आमनी प्रेजेंट है, हमेशा है, कोई टाइम नहीं था भगवान न था, भगवान न है। अंदर वाला देखता है तो तू चोर है, चंडाल है, पापी है, नीचे क्या है।
तभी तो तुमको बोलता है चौरासी लख जूनी तुमको भोगनी पड़ेगी, नहीं तो मनुष्य जन्म और चौरासी लख जूनी ये तेरे मुंह पर बात ही नहीं अच्छी लगती है। मनुष्य जन्म में आए के जिन्हीं न जानो ज्ञान, खाना पीना भोगना उनका पशु समान। खाई भोजन जाने वो लात पशु भी खूब जानता है, पशु भी जानता है, जो तू प्रवृत्ति में रहता है वो पशु भी करता है। पर दो बात भी मेरे से छिपा के किया तो तुम सीधा नरक में है। ऐसे अभी भी केयरफुल रहना, केयरलेस नहीं रहना। हम तुम्हारा फोटा दिल में निकालें तो ईमानदार मेरे satsang में कौन है? इतनी लाइफ हमने देखी पर कोई हम गुरु से ईमानदार नहीं देखा। आज फिर भी तू मेरी बात सुनता है, ये भी ये अच्छा है जो सुनता है, कान है सुनने का। पहले जो लोग हमारे पास रह के गए हैं उनको सुनने का कान ही नहीं था बिल्कुल, उन्होंने कान कटा के मेरे पास बैठे। हम तुमको बोलते हैं, पहले कभी नहीं किसी ने सुना मेरी बात। तभी उन लोगों ने इतना पीड़ा देखी, इतना दुख देखा, फिर दुनिया को बोला बोला देखो गुरु के घर में रह के हम बीमार हुए, हम दुखी हुए। फिर भी गुरु को कलंक लगाते हैं। गुरु को कलंक लगाना, भगवान को भी कलंक लगाना, तो तू मेरे से ये क्यों लिया, ये क्यों लिया, तुम्हारे बाप की मिल्कियत नहीं है, तुम्हारा इस दुनिया में तिनका भी नहीं है, याद रखना। न तू है न तेरा तिनका है। तो तुम्हारी चीज भगवान ने कैसे लिया, तुम भगवान को कैसे ये करते हैं गिलती, तो भगवान ने ऐसा किया ऐसा किया, सब तू ही करता है, तू ही करता है, तू ही भोगता है। तुम्हारे अनकॉन्शियस में जो अज्ञान पड़ा है उसको क्लीन नहीं करता है। बाहर दूसरे की बात देखेगा, दूसरे का अज्ञान देखेगा, दूसरे का कर्म देखेगा, the others help. न दूसरे का कर्म देखो, न दूसरे का अज्ञान देखो, न दूसरे की भूल देखो। सारी उम्र जे तुमको अपनी भूल देखनी पड़े तो भी कम है एज। हमने देखा कहीं पैगंबर आए उसको इतनी एज नहीं मिली जो इतनी इम्प्रूवमेंट करे, कईयों को एज नहीं मिली, कहीं जल्दी में चले गए, तैयार हुआ जल्दी चले गया।
Hari Om. भगवान जी की वाणी, आकाशवाणी। गुरु के सामने कुछ छिपाओ मत, खोल के बात करो। हर कोई नहीं करता है ऐसे, नहीं करता है कि कहीं ना कहीं गड़बड़ होती है हमारे में, इसलिए छुपा लेते हैं। लेकिन डॉक्टर को अपने शरीर की बीमारी में कुछ नहीं छुपाते हैं, तभी तो शरीर की दवाई प्रॉपर मिलती है ना। हम गोल गोल बात कर जाएंगे, अपनी बात नहीं बताएंगे और गुरु से छुपाएंगे। गुरु के आगे हमारी भूल निकले, दूसरे के सामने नहीं। क्या मीनिंग हुआ? हम स्वीकारें अपनी, भगवान मेरे से ये गलती होगी, तू पल पल बख्शनहार, मैं पल पल खिन्नहार। और दूसरे के सामने करेंगे तो हमें वो भी निराश, हम भी निराश।
जब गुरु मिल गया है तो फिर हम औरों को कैसे इन्वॉल्व करेंगे? दुनिया का एजेंट नहीं बनो, गुरु का एजेंट बनो। हम दुनिया का बनते हैं, गुरु का नहीं बनते हैं। इधर की बात उधर, उधर की बात उधर, इसमें मेरी सारी ऊर्जा चली जाती है। रात को मैं सोती हूँ, ऊर्जामय बनती हूँ, और सुबह में हम उस ऊर्जा को किसमें लगाते हैं? गुरु के होने के बाद। इधर की बातें उधर की बातें, रिजल्ट कुछ नहीं मिलता। हाउ छोटापना है, चीपनेस है, ये ये बाई जात है। अभी भी अगर निकलता है तो हम आज से सुधर जाएं। भगवान को हजार आंखें हैं, हजार कान हैं। देखो हम कितने धोखे में रहते हैं कि भगवान को थोड़ी पता चल रहा है। हजार आंखें हैं, हजार कान हैं। भगवान के आंखों कान में पड़ ही जाएगा कि इसने ये ये करा। आज अगर गुरु की कोई चोरी कर सकता है तो निराकार की कितनी कर सकता है? आपको पता है हरिद्वार में एक भगवान जी के कमरे में कोई चोरी कर रहा था, कोई प्रेमी ही था, और किसी से पता चला। सोचो जरा गुरु की बुद्धि कैसी होती है, मत कैसी होती है। पता चला वो इंसान स्टेशन तक पहुंच गया है। जब कोई हरिद्वार से आए थे तो उन्होंने हमें सुनाया था satsang में। फिर उसको भगवान जी ने बोला ले आओ वापस, और उसको प्यार करा और फाइनेंस उसको सौंप दिया, सारा फाइनेंस संभालने का काम दे दिया। सोचो वो इंसान कभी गलती करेगा दोबारा? अगर गुरु की कोई चोरी कर सकता है तो निराकार की कितनी कर सकता है। क्या समझ है। हम क्या करते, हम तेरे को पुलिस में बिठाएंगे, ये करेंगे, दो चार थप्पड़ मारेंगे, ऐसा करेंगे। उन्होंने क्या करा? चौरासी लाख योनि हमको भोगनी पड़ेगी। हम भोग के आए हैं, फिर हम दोबारा भोगें, फिर दोबारा भोगें क्यों? अभी खत्म कर देना हम। गुरु हमारा फोटो निकालेगा कि इस satsang में ईमानदार कौन कौन है। Oh my God, we are under watch always, whether it's a offline satsang, whether it's a online. गुरु अंदर बैठा होता है और हमारी ईमानदारी देख रहा होता है। इससे निकलने का बेस्ट रास्ता जो मैं करती हूँ, जो चीज़ है गुरु के फोटो के सामने रखती हूँ मैं। जो मेरे अंदर कुछ तो वैसे होता ही नहीं, अभी तो उन्होंने ऐसा बना दिया किसी के लिए बुरा नहीं है, अगर हो तो उस इंसान को सामने बिठा के बता दिया, ऐसा कुछ भी नहीं है, तो हम ईमानदार रहेंगे ना।
सुनने के कान रखना जरूरी है satsang में। हम बैठे तो satsang में है, ऊर्जा हमारी कहाँ चली गई? घर में घूम रही है, कहीं दूर जा रही है, किसी बात में चले गए हैं। फिर आपका आना बेकार हुआ satsang में, ऐसे ही खाना बनाना बेकार हुआ, चाय बनाना बेकार हुआ, आटा गूंदना बेकार हुआ, because हमारी ऊर्जा जो है वो इधर उधर भटक रही है। और वही वर्तमान में रहने से, प्रेजेंट में रहने से मैं जो काम कर रही हूँ वो बेस्ट हो गया, और ना कर्म का फल की चिंता है। अगर कर्म के फल की चिंता है तो फिर वो काम हमारा वर्तमान वाला नहीं हुआ, भविष्य का हो गया, जहाँ पास्ट में जहाँ भविष्य में। हमारा इस दुनिया में तिनका भी नहीं है। कैसा satsang है ना ये, कैसा ज्ञान है गीता का गुरु के द्वारा एक्सप्लेन। हमारा इस दुनिया में तिनका भी नहीं है, और मैंने ऐसा करके ही घर पूरे खोल दिए थे गुरु के बच्चों के लिए। पेट से ही नहीं रखा था। एक बार सुना था dada bhagwan किसी के जहाँ satsang करने गए, वो जिनका घर था वो उठ के केले का प्रसाद खुद देने लगी किसी को, तो dada bhagwan ने बोला तुम्हारा घर है। उन्होंने पेट से ही घर निकाल दिया था। सेम हमने करा है, सब नहीं कर सकते हैं। मेरे साथ जिनके लिए मैंने करा उन्होंने नहीं करा ये सब। ये कैसे करवाया जाता है? हमारे अनकॉन्शियस में जो अज्ञान पड़ा है उसको हम देखते ही नहीं हैं, हम विचारों से अलग नहीं होते हैं। आजकल हम जूम पे सुबह satsang मेडिटेशन कर रहे हैं, गाइडेड मेडिटेशन। उसका लिंक जो है वो आपको उधर ही नीचे मिल मिल जाएगा। टीजर भी बनाया था, एक पाँच से छः बजे का है, फाइव टू सिक्स। उसमें साथ साथ में ज्ञान भी चलता है, सो that लोग सो नहीं जाए। अगर आपको ज्वाइन करना है, you are most welcome. ये अनकॉन्शियस में जो हमारा ज्ञान पड़ा है उसको हम देखते भी नहीं, इसके ऊपर मेडिटेशन होता है। आप अपने विचारों को देखोगे, विकारों को देखोगे, आपकी मर्जी है। The other is hell, other is hell माना डॉग हमेशा दूसरे को देख के भौंकेगा ना, हम तो नहीं बने ऐसा। दूसरा आया नहीं और हमने क्या सोचना शुरू कर दिया, किस जन्म में हम सुधरेंगे फिर अगर ये भगवान जी हमें दोबारा नहीं मिले। बताइए, है ना true? Hari Om, Hari Om, God bless.